आज रेलगाड़ी से पूछे जाने वाले पार्ट टू वीडियो है। इसका पार्ट वन डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दे दिए गए हैं, जाके वीडियो को देख सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे पार्ट टू वीडियो, जो कि रेलगाड़ी किसी पुल या प्लेटफॉर्म को पार करे या व्यक्ति को पार करे या किसी बैठे व्यक्ति को पार करे, इस तरह का प्रश्न आज वीडियो में देखने वाले हैं। और शॉर्ट ट्रिक देखेंगे जो एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। ज़्यादा इधर उधर की बातें नहीं करते हुए प्रश्न देखते हैं। आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा 270 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी, 270 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 30 मीटर प्रति सेकंड की चाल से चल रही है। यदि वह 180 मीटर लंबे पुल को कितने समय पार कर लेगी, यह प्रश्न में पूछा गया है। और सबसे आसान तरीका बताऊंगा, देखो क्या कह रहे हैं। सबसे पहले 270 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है जो 30 मीटर प्रति सेकंड में चल रही है और 180 मीटर लंबे पुल को कितने समय पार करेगी, प्रश्न में पूछा गया है। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले पुल को पार करने में चली गई दूरी तो कितनी है, 270 और 180 को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 450 मीटर हो जाएगा। अब बोला गया है पुल को पार करने में लगा समय, तो कितना समय लगा है भैया, देखो दूरी बटे चाल, तो दूरी कितना है हमारा 450 मीटर है और चाल कितना है 30, ठीक है। अब इसको चलिए भाग कर देते हैं, तो 450 बटे 30 को भाग करेंगे कितना आ जाएगा 15 सेकेंड में। तो कितने सेकंड में पार कर रही है, 15 सेकंड में पार कर रही है। अगला प्रश्न है, एक रेलगाड़ी एक रेलगाड़ी है जो 450 मीटर लंबा है और प्लेटफॉर्म को 20 सेकंड में पार करती है। यदि रेलगाड़ी 150 मीटर लंबी है तो उसकी चाल क्या होगी। सबसे आसान तरीका है, देखो पहला वाला प्रश्न बनाया था उसी प्रकार बनेगा। प्लेटफॉर्म को पार करने में चली गई दूरी कितनी है, 450 है। अब यहाँ पर रेलगाड़ी कितना दिया गया और 150 मीटर है, 450 और 150 को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 600 मीटर हो जाएगा। अब उसके बाद क्या है, रेलगाड़ी की चाल पूछा है, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो दूरी हमारे मतलब समय कितना दिया है, 20 सेकंड दिया गया है, तो दूरी हमारा 600 है और समय 20, तो 600 बटे 20 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 20 को 600 भाग करेंगे, एक जीरो एक जीरो कट गया। अब 2 को 60 से भाग करेंगे 30 आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा, 30 मीटर प्रति सेकेंड। तो कितने सेकंड में पार करेगी, 30 मीटर प्रति सेकंड में पार करेगी। अगला टॉपिक देखेंगे जो किससे पूछेगा, रेलगाड़ी किसी गतिशील व्यक्ति को पार करने वाला प्रश्न देखेंगे। चलिए प्रश्न है, 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है जो 300 मीटर लंबी रेलगाड़ी अपने ही दिशा में 4 किलोमीटर घंटा की चाल से जा रही व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी। प्रश्न को ध्यान से समझे। 40 किलोमीटर घंटे की चाल से चल रही है और 300 मीटर लंबी अपने ही दिशा में जा रही है 4 किलोमीटर घंटा से, ठीक है। तो चाल जा रही है तो व्यक्ति कितने समय में पार करेगी, तो समय बराबर क्या बताया था मैं आपको फार्मूला, रेलगाड़ी की लंबाई बटे सापेक्ष चाल। तो सापेक्ष चाल कितना है हमारे पास, 40 है इधर, देखो 40 किलोमीटर है और यहाँ 4 किलोमीटर है, एक ही दिशा में जा रही है ना। देखो अगर एक ही दिशा में जाएगी तो क्या करेंगे, घटाएंगे। अगर एक ही दिशा में जाएगी तो घटाएंगे और दोनों विपरीत दिशा में जाएगी तो क्या करेंगे, जोड़ेंगे। ये पार्ट वन वीडियो में बताया था मैंने, ध्यान से समझे।
देखिए कि सापेक्ष चाल यानी कि 40 किलोमीटर है और इधर 4 किलोमीटर, दोनों को घटाएंगे तो 36 किलोमीटर घंटा आ जाएगा। अब 36 गुणित पाँच बटे अट्ठारह करेंगे तो कि अट्ठारह कम अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, अब पाँच दूनी दस, तो कितना आ जाएगा 10 मीटर प्रति सेकेंड। अब पार करने में लगा समय भैया, अब कितना पार करेगा उसको देखेंगे। तो क्या फार्मूला बताया मैंने, रेलगाड़ी की लंबाई बटे सापेक्ष चाल बताया था आपको। तो लंबाई कितना है 300 है और सापेक्ष चाल हमारा कितना है 10 मीटर प्रति सेकंड आया है। तो 300 बटे दस कर देंगे। क्यों करेंगे, समय समय बराबर दूरी बटे चाल होता है। 300 बटे दस करेंगे तो 10 एक जीरो और एक जीरो कट गया, ये कितना आ जाएगा 30 सेकेंड। तो क्या पूछा गया था क्वेश्चन में कि कितने समय में पार करेगी, तो कितने समय में पार कर रही है भैया, देखो 30 सेकंड में पार कर रही है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आप सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।